हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे एकदम टेस्टी चटपटा मसाले पाव। पाँच मिनट में बनाया जाता है, बहुत ही कम तेल और बटर में बनाएंगे, यानी कि बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। तो मैंने सारी सामग्री Masala_Pav के लिए ले ली है। उसके बाद अभी हमें एक फ्राई पैन को गर्म करने के लिए रख देना है। तो सबसे पहले अभी हमें बटर मसाला बनाना है। तो मैंने बटर लिया है दो बड़े चम्मच। बटर को गर्म होने देंगे, आप चाहे तो ज़्यादा बटर का यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ ही हमें थोड़ा सा तेल भी यूज़ कर लेना है। करीब दो बड़े चम्मच मैंने तेल को ऐड कर दिया है। उसके बाद अभी हम आधा चम्मच जीरा ऐड कर देंगे। गैस की आंच मीडियम रखी है और जीरा जैसे ही भुन जाए उसके बाद अभी हमें प्याज लेनी है। प्याज मैंने एक मीडियम साइज़ की ली है और बारीक कट कर ली है और थोड़ी हमें बचा के रखनी है। जैसे ही प्याज भुनने लगे उसके बाद अभी हमें कटा हुआ लहसुन ऐड कर देना है। हल्की सी प्याज भुनने लगी है तो एक बड़ा चम्मच कटा हुआ लहसुन ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद अभी हमें वन फोर्थ कप कैप्सिकम लेना है, उसको भी मैंने बारीक कट कर लिया है तो वो भी हमें ऐड कर देना है। और अच्छे से मिक्स करने के बाद अच्छे से सॉफ्ट होने तक हमें पकाना है। तो आप देखेंगे हमारा प्याज, शिमला मिर्च और लहसुन अच्छे से भून गए हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अभी हमें मसाले करने हैं। तो मैंने लिया है पाव भाजी मसाला, दो बड़े चम्मच लिया है। गैस की आंच स्लो कर देंगे। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। गरम मसाला ऐड कर देंगे वन फोर टीस्पून जितना। चाट मसाला लेंगे एक बड़ा चम्मच जितना, उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो ज़रूर ऐड कीजिए। और नमक ऐड कर देंगे आधा चम्मच जितना और अच्छे से मिला लेंगे। गैस की आंच हमें स्लो रखनी है। मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं तो अभी हमें एक टमाटर बारीक कटा हुआ इसके अंदर ऐड कर देना है और उसको भी अच्छे से मिक्स करते रहना है। जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हमें इसको पका लेना है। तो आप देखेंगे कि मसाले बहुत ही अच्छे से भुन के तैयार हो चुके हैं, यानी कि हमारा जो मसाले पाव का मसाला है वो एकदम तैयार हो चुका है। अभी हम ऊपर से नींबू का रस ऐड कर देंगे करीब आधा चम्मच जितना। गैस को अभी हमें बंद कर देना है। ऊपर से फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ते ऐड कर देने हैं। तो चलिए अभी हम गैस को बंद कर देते हैं और पाव के अंदर ये मसाला भर के तैयार करेंगे। तो मैंने ये पाव को कट कर लिया है। आप देखेंगे कि सारे पाव कट करके रेडी है, मसाला भी तैयार है। तो जैसे ही इस तरीके से हमें थोड़ा सा मसाला इसके अंदर डाल देना है और मसाले को अच्छे से स्प्रेड कर देना है। इस तर-, इस तरीके से Masala Pav बनाने से हमारे जो पाव है बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं लगते हैं और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और उसके अंदर अभी हम थोड़ा सा चीज़ ले लेंगे। तो मैंने चीज़ स्लाइस लिया है, आप चीज़ ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमें चीज़ को तोड़ लेना है। आप चाहें तो ज़्यादा चीज़ भी ऐड कर सकते हैं, मैंने थोड़ा ही चीज़ ऐड कर दिया है। और आप चाहें तो पाव के ऊपर थोड़ा सा बटर की भी यूज़ कर सकते हैं। और अभी हमें बंद कर लेना है। तो ये हमारा एक मसाले पाव बन के तैयार है। तो चलिए अभी हम उसको सेक लेंगे। तो सारे मसाले पाव सेम तरीके से हमें बना लेने हैं। आप चाहें तो इसके अंदर थोड़ा सा टोमेटो केचप ऊपर से भी डाल सकते हैं, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी चटपटा है तो टोमेटो केचप इतना अच्छा नहीं लगेगा। और वही पैन को हमें गर्म करना है, उसके अंदर एक चम्मच बटर ऐड कर देना है। और जैसे ही बटर गर्म हो जाए उसके अंदर जो पाव हमने बना के रखे हैं वो इसके अंदर ऐड कर देने हैं और अच्छे से दोनों साइड से उसको सेक लेना है ताकि बहुत ही अच्छा सा ये क्रिस्पी और चीज़ भी हमारा मेल्ट हो जाए। और बहुत ही अच्छे से हमारे मसाले पाव बन के तैयार है, एकदम तैयार हो चुके हैं। आप देखेंगे ऊपर से क्रिस्पी हो गए हैं। तो अभी हम इसको प्लेट में ले लेंगे, गार्निश करेंगे। तो Masala Pav बन के तैयार है। आप देख सकते हैं गर्मा गर्म पाँच से दस मिनट में बनाए जाते हैं। थोड़ी सी हम उसके अंदर बारीक कटी हुई प्याज ले लेंगे और थोड़ा सा नींबू भी ले लेंगे। तो आप देखेंगे कि ये Masala Pav बन के तैयार है। आप भी ये रेसिपी को ज़रूर बनाइए। रेसिपी कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। मिलती हूँ ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।